नमस्कार दोस्तों, welcome to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. Now China ने हाल ही में एक ऑफिशियल वार्निंग दी है taiwan को, इंडिपेंडेंस, आज़ादी की बात करोगे तो war होगी। Now question यहाँ पर ये आता है, वेट, taiwan बहुत ही लंबे समय से खुद को आज़ाद वैसे ही बता रहा है, अब अचानक से china ये क्यों कह रहा है कि अगर taiwan की इंडिपेंडेंस डिक्लेयर होती है तो हम कर देंगे war? और ये topic by the way international media extensively cover कर रहा है। ये आपके सामने एक आर्टिकल है बीबीसी का, China warns Taiwanese independence means war. US ने कहा है कि हम बिल्कुल taiwan के पीछे खड़े हैं। डिस्कस करेंगे यहाँ पे कि इशू क्या है, china किस बात को लेकर नर्वस है और दुनिया भर के जो थिंक टैंक्स हैं जो china को एनालाइज करते हैं उनका क्या कहना है कि आने वाले दो साल में china क्या कर सकता है रिगार्डिंग taiwan. और ये इस पर डिस्कस करने से पहले आपको ये जानना होगा कि china का सबसे बड़ा डर क्या है taiwan के रिगार्डिंग। china को डर ये लगता है कि taiwan ने एक बार एक फॉर्मल डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस कर दी, अपने पार्लियामेंट में एक प्रॉपर डिक्लेरेशन पास कर दी कि now we are an independent country, और इस डिक्लेरेशन को यूएस समेत मे भी कुछ और कंट्रीज जैसे कि ऑस्ट्रेलिया, यूके, इन सब ने बैक कर दिया, तो वापस इंटरनेशनल एक्सेप्टेंस taiwan की काफी हद तक बढ़ सकती है। और इस टॉपिक की ग्रेविटी को समझने के लिए पहले आपको taiwan की जो हिस्ट्री है उसके कुछ पॉइंट्स भी देखने होंगे। यहाँ पे आपके सामने फोटो है चियांग काई शेक की, शायद आप इनको जानते ना हो। ये एक टाइम पर यूनिफाइड china के थे लीडर। जी हाँ, आपको पता होगा 1949 में जब china पर कम्युनिस्ट टेक ओवर हो गया, जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ china है, इन्होंने पूरा china कब्जा लिया। उससे पहले आप अगर देखो तो china की बॉर्डर कुछ हद तक ऐसे थी। यहाँ पे आप अगर देखोगे ये तिब्बत को छोड़कर ये जो सारा एरिया taiwan को इंक्लूड करके ये आता था china के अंडर। ये था उस वक्त रिपब्लिक ऑफ china और उसको रूल कर रहे थे चियांग काई शेक। जैसे ही वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुई, अचानक से देखा गया कि china में कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन शुरू हो गया। माओ के अंडर लाखों कम्युनिस्ट ने बहुत सारे जो इनके टाउन्स हैं ये कैप्चर करने स्टार्ट कर दिए और उसके बाद हुआ एक गृह युद्ध और उसका समझौता ये निकला कि चियांग काई शेक china का जो मेनलैंड है, ये जो सारा पार्ट है, ये छोड़कर अपनी सरकार लेके जाएंगे taiwan में। और तब से हमने देखा है कि दुनिया में है दो china, एक तो है चियांग काई शेक का बनाया हुआ और दूसरा कम्युनिस्ट रूल china. दोनों कहते हैं कि हम रियल china हैं, हम एक्चुअल रूलर हैं ऑफ the entire China. और यहाँ पे आप देखोगे, ये आपको दिखेगा ये taiwan है, ये यहाँ पे स्टार्ट होता है, यहाँ पे china, और दोनों के बीच में है taiwan स्ट्रेट, जिसको हम फोरमोसा स्ट्रेट भी कहते हैं। ये रख लेना एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफी इंपॉर्टेंट है। अब आप अगर कम्युनिस्ट china के पर्सपेक्टिव से देखो तो ये लोग ओपनली कहते हैं कि taiwan तो बस हमारा एक प्रोविंस है और सूनर और लेटर, आज नहीं तो कल ये वापस china का प्रॉपर पार्ट बन जाएगा। प्रोविंस का मतलब स्टेट, जिस तरीके से हमारे यहाँ स्टेट्स होती हैं राजस्थान, यूपी, मध्य प्रदेश, वैसे ये लोग कहते हैं कि taiwan भी हमारी स्टेट है, इवेंचुअली इसको हम अपना पार्ट बना लेंगे। और जो taiwan के लीडर्स हैं नाइनटीन सेवेंटीज़ तक इनका मेन सपना ये था, रियलिस्टिक सपना था कि एक दिन वापस ये china को कैप्चर करेंगे और कम्युनिस्ट को यहाँ पे पीछे धकेल देंगे। अब तक ऐसा हो नहीं पाया। china आज के समय बहुत ही स्ट्रांग है, तो अब taiwan का मेन ऑब्जेक्टिव है सर्वाइवल, कैसे भी करके खुद को अपने आप से अलग रखो फ्रॉम कम्युनिस्ट china.
और china की तरफ से आप अगर देखो तो इन्होंने पिछले कई सालों में सिस्टमेटिक तरीके से बहुत मेहनत करके दुनिया भर की कंट्रीज को ये कहा है कि दुनिया में बस एक china है और ये है पीपल्स रिपब्लिक ऑफ china, और taiwan को आप एक कंट्री नहीं मानोगे, आप taiwan के साथ फॉर्मल रिलेशंस एस्टैब्लिश नहीं करोगे क्योंकि taiwan सिर्फ हमारी स्टेट है। और धीरे धीरे china इसमें काफ़ी सक्सेसफुल भी हुआ है। आज के समय taiwan के ऑफिशियल फॉर्मल रिलेशंस कई कंट्रीज के साथ नहीं है, including US, Canada, Russia, India, Australia. सिर्फ दुनिया में गिनती के पंद्रह देश, वो भी बहुत ही छोटे पंद्रह देश हैं, कई तो आइलैंड कंट्रीज हैं, ये एक्सेप्ट करती है taiwan को as a full fledged country, और उनकी संख्या भी धीरे धीरे अब कम हो रही है। अब china को डर ये है यहाँ पर कि कोविड नाइनटीन पेंडेमिक के फैलने के बाद दुनिया का इतना आक्रोश है china के ऊपर कि अगर taiwan ने अब दो हज़ार इक्कीस में ये कहा कि हम फिर से डिक्लेयर कर रहे हैं independence, we are an independent country, और अभी के लिए जो हमारे पुराने राइट्स थे, हम कहते थे कि हम पूरे china को रूल करेंगे और ये सब जो टेरिटरी है ये सब भी आनी चाहिए taiwan के अंडर, ये सब छोड़ के हम अपने आप को अभी के लिए बना देंगे एक इंडिपेंडेंट सॉवरेन देश। अगर ये डिक्लेरेशन होती है तो अचानक से यूरोप की बहुत सारी कंट्रीज, यूएस, यूके, कई और देश ये सपोर्ट कर सकती है taiwan को। और china की पुरानी करीब चालीस पचास साल की जो मेहनत है जिसमें उन्होंने taiwan को अलग किया है, ये बिल्कुल एक साल में हो सकती है एब्सोल्युटली जीरो। तो अभी के लिए समझ लो बात क्या चल रही है taiwan में। taiwan ये जानता है कि दुनिया की बहुत सारी कंट्रीज पर कंपल्शन ये है कि वो दो china को रिकॉग्नाइज नहीं कर सकते। अभी के लिए taiwan ऑफिशियली खुद को कहता है रिपब्लिक ऑफ china, और फिर जो यहाँ पे ये बड़ा china ये कहता है हमें पीपल्स रिपब्लिक ऑफ china. और ज़्यादातर जो कंट्रीज है दुनिया भर में ये फॉलो करती है वन china पॉलिसी के दुनिया में बस वन china है। taiwan में अब ये बात हो रही है कि ठीक है, रिपब्लिक ऑफ china का जो टैग है ये अभी के लिए त्याग देते हैं, हम बन जाते हैं taiwan, अपना जो ऑफिशियल नाम है यही कर लेते हैं taiwan. और ठीक है, दुनिया के कंट्रीज कह सकती हैं उसके बाद कि हम मानते हैं दुनिया में एक ही china है और ये यहाँ पर china है, मगर taiwan तो अब एक अलग देश है। अब हम पे ये कंपल्शन तो नहीं है कि taiwan खुद को कह रहा है कि हम असली china है, कि अगर आप हमको रिकॉग्नाइज करोगे तो इनसे रिलेशन तोड़ने होंगे। तो इस पॉसिबिलिटी को लेकर china बहुत नर्वस है। अगर ऐसा हो जाता है तो अचानक से दुनिया में taiwan की एक्सेप्टेंस आप देखेंगे बहुत ही तेजी से बढ़ जाएगी। और इसलिए china ने ओपनली यहाँ पर कहा है, इंडिपेंडेंस का डिक्लेरेशन पास किया तो सीधा war होगी, we will definitely attack you. So यहाँ पे आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि वेट, सो इतने साल तक taiwan ने इतना स्ट्रगल किया, खुद को कहा कि हमें पीपल्स रिपब्लिक ऑफ china, अब अचानक से ये जो पूरा अपना क्लेम है बड़े बहुत बड़े लैंड पे ऑफ china ये छोड़ देंगे। देखो दो मेन पॉलिटिकल पार्टी है taiwan में, एक तो है केएमटी, दूसरी है डीपीपी। केएमटी कहती है कि ऐसा कुछ मत करो, रीयूनिफिकेशन करेंगे, china को वापस कब्जाएंगे और पूरा फिर जो पूरा china ये बनेगा Republic of China. Democratic Progressive Party यहाँ पर ये कहती है कि अभी के लिए फॉर्मल इंडिपेंडेंस कर दो, बाद में देखेंगे अगर मान लो कल को कम्युनिस्ट china कोलैप्स करता है तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि this land belongs to us. अभी के लिए फोकस करो ऑन फॉर्मल इंडिपेंडेंस। और पिछले कुछ महीनों में taiwan में ज्यादा लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं इस आइडिया को कि ठीक है अभी के लिए खुद को डिक्लेयर कर दो एज एन इंडिपेंडेंट कंट्री। यहाँ पे आप देखोगे द डिप्लोमेट का आर्टिकल है, more and more Taiwanese favour independence and think US would help fight for it. और यूएस का स्टांस इस सब में क्या है? जैसे ही china की वार्निंग आई इंडिपेंडेंस के इशू को लेकर, यूएस ने कहा है कि china की वार्निंग अनफॉर्चुनेट है और यूएस बिल्कुल taiwan के पीछे खड़ा है, हम मिलिटरीली इनको पूरा सपोर्ट करेंगे। मगर अजीब बात यह है कि यूएस के प्रेसिडेंट जो बाइडन, जो माना जाता है कि बहुत सॉफ्ट रहने वाले हैं china के ऊपर, इन्होंने इस इशू को लेकर एक भी स्टेटमेंट अभी तक नहीं दी है। और आने वाले दो साल में आप देखोगे कि अगर china अटैक करता है taiwan को तो इसी इशू को लेकर करेगा। बहुत सारे थिंक टैंक्स हैं दुनिया भर में, फॉर एग्जांपल एक थिंक टैंक है एनोडो इकोनॉमिक्स, ये मैक्रो इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल फोरकास्टिंग कंपनी है यूएस बेस्ड। इन्होंने ये कहा है कि आने वाले दो साल में, मतलब 2022 तक 45% प्रोबेबिलिटी है, अब तक की हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी है कि china अटैक करेगा taiwan को और कंप्लीटली कंट्रोल कर देगा इस पूरे आइलैंड को। अब ये china क्यों करेगा? शी जिनपिंग ऑलरेडी अपनी कंट्री में क्रिटिसिज्म फेस कर रहे हैं, हालांकि ओपनली कोई बोलता नहीं है, मगर बहुत से लोग उनसे काफी नाराज हैं। इसके बहुत सारे रीजन हैं। china की इकोनॉमी में एक काफी बड़ा डाउनटर्न देखने को मिला है, कोविड नाइन्टीन की वजह से china की इमेज खराब हुई है, जो जैक मा के साथ किया है उसको लेकर भी सारी आबादी तो नहीं मगर काफी सारे लोग हैं जो शी जिनपिंग से नाराज हैं। तो अगर शी जिनपिंग को अपने लोगों का सपोर्ट वापस जीतना है, खुद को एस्टैब्लिश करना है as the new chairman Mao, तो उसके लिए taiwan का कैप्चर करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर शी जिनपिंग ने अपने टेन्योर में taiwan को कैप्चर कर लिया तो ये शायद china के इतिहास में सबसे बड़े लीडर बन जाएंगे। इनका जो स्टैचर है ये चेयरमैन माओ से भी ऊपर जा सकता है। और कई जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट ये भी मानते हैं कि आज के समय china जो अग्रेशन दिखा रहा है इंडिया के अगेंस्ट, लद्दाख के आसपास, अरुणाचल के आसपास, इसका एक मेजर रीजन ये है कि जो 2020-22 में बताया जा रहा है कि अगर china अटैक करता है taiwan पर, उस वक्त ये यहाँ पे इनका जो ईस्टर्न फ्रंट है, यहाँ पर जो ये न्यूक्लियर आर्म कंट्री है 1.4 बिलियन की आबादी वाली, ये इन पर अटैक ना कर, ये china के लिए प्रॉब्लम्स ना क्रिएट करे जब china invade कर रहा होगा taiwan को। क्योंकि मैं आपको ये बता दूं, आने वाले 100 साल में सबसे बड़ा जियोपॉलिटिकल इवेंट होगा china की invasion ऑफ taiwan. और पूरे रीजन को मेरा ये मानना है कि कुछ भी करके taiwan को बचाना होगा, क्योंकि china ने एक बार taiwan को कब्जा लिया तो उसके बाद इनका अगला फोकस होने वाला है साउथ china सी और यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश पर। और फाइनली यहाँ पे मैं ऐड कर दूं कि आप अगर प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर यूपीएससी, सिंपली जाओ Unacademy की वेबसाइट पे, क्लिक करो यहाँ पर UPSC सीएसई गेट Subscription और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं UPSC course for six months. ये प्राइस पे मत कर देना, यूज द कोड PD10 और आपको मिलेगा सीधा ten percent discount. So use the code PD10 and save money.